हाय। जंगम निष्ठा। समय के साथ साथ उनकी उनकी गुरुलिंग में निष्ठा कम होती गई और जंगम दासोह में गहरी निष्ठा होती गई। अतः वे किसी भी हालत में अपनी दिनचर्या में खलल नहीं पड़ने देते थे। उनकी आदत, उनकी अपनी कुछ मान्यताएँ थी जो उनके वचनों में प्रकट होती है। जैसे वे जंगम के लिए लिखते हैं, इष्टलिंग तो गुरु के अधीन है और गुरुलिंग इष्टलिंग के अधीन है। तो काम, चित्त कामदेव के अधीन है। पूजा पुण्य तो महादेव के अधीन है, परंतु जंगम दासोह नहीं किसी के अधीन। गुरु और इष्टलिंग जंगम में ही समा गए हैं। यह चंदेश्वर लिंग का नियम है, देखो। जंगम को नमस्कार ही गुरु पूजा है। जंगम पूजा ही लिंग पूजा है। जंगम की तुष्टि ही अपने लिए संतुष्टि है। अपने लिए संतुष्टि हो तो वह नित्य प्रसाद है। यह चंदेश्वर लिंग का नियम और लक्ष्य है। जंगम सेवा चित्त शुद्ध होकर करने पर गुरुलिंग पूजा संपन्न होते हैं। जंगम दासोह से सर्व संपदा प्राप्त होती है। उस गुण को सम, इस गुण को समझकर करने पर केवल शून्य दिखाई पड़ता है। जनन मरण का मूल भाव उधर ही रह जाता है चंदेश्वर लिंग को जान लेने पर। इस तरह अब उनके जीवन में जंगम दासोह ही सब कुछ था। वे जंगम को ही चलता फिरता लिंग मानते थे। बसवेश्वर जी कहते थे, गुरु उपदेश मंत्र वैद्य है तो जंगमोपदेश शस्त्र वैद्य है। जंगम ही मन की जड़े आमूलाग्र उखाड़कर भक्त को भव बंधन से मुक्त करता है। लिंग न जड़ है, लेकिन जंगम चेतन है। जंगम भक्त से जो चाहिए वह मांग लेता है, जो नहीं चाहिए उसके लिए मना करता है। वह भक्त की गलतियाँ सुधारता है, आशीर्वाद देता है, ज्ञानी उपदेश, ज्ञानोपदेश करता है, मार्गदर्शन करता है। इस तरह जंगम भक्त के सुख दुख में सहभागी होता है। इसीलिए अनुभवियों ने कहा है कि जंगम गुरु का गुरु और लिंग का लिंग है। तो चंदैया सोचता था कि फिर गुरु और लिंग की क्या आवश्यकता है? जब एक की सेवा ही इन तीनों में व्याप्त है तो फिर एक की ही सेवा क्यों न की जाए? इन तीनों की जगह जंगम दासोह में ही है। इन तीनों की जगह जंगम दासोह में ही में ही है। जंगम की तृप्ति में ही गुरुलिंग की तृप्ति है। इस तरह चंदैया की पूरी निष्ठा जंगम दासोह में समेट गई थी, सिमट गई थी। और वे भी पूरे तन मन धन के योग से निभा रहे थे। कर्तव्य निष्ठा के, इस कर्तव्य निष्ठा के कारण चंदैया अपने परिचितों में, यानी कल्याण में, शरण NOLLIYA CHANDAYYA के नाम से जाने जाते थे। अपनी कर्मनिष्ठा के कठोर व्रत से शरण चंदैया षटस्थल के सभी स्थल पर स्थल पार कर गए थे। भक्त महेश प्रसादी, प्राणलिंगी शरण और ऐक्य, ये है वे भक्त के, भक्ति के छह षटस्थल। प्रथम स्थल है भक्त स्थल। भक्त स्थल से क्रमेण भक्त उन्नतावस्था को प्राप्त करता जाता है। भक्त भक्त की भक्ति श्रद्धा में परिवर्तित होती है, वही आगे निष्ठा में परिवर्तित होती है और वह महेश स्थल पर आता है। भक्त, वह भक्त महेश बनता है। प्रसादी में भक्त हर कार्य करने में सावधानी यानी सतर्कता बरतता है। इससे उसे स्वानुभव स्वानुभव आने लगते हैं। वह स्वानुभावी स्वानुभावी बन जाता है। इसे ही प्रसा प्राणलिंगी कहते हैं। Thank you.